उत्तराखंड में लगातार लोग रोजगार से जुड़ रहे हैं और घर पर ही रहकर स्वरोजगार से जुड़कर आत्मनिर्भर भी बन रहे हैं। ऐसे में हमने कई कहानियां सुनी हैं जो अपना स्वरोजगार कर घर पर ही कार्य कर रहे हैं। दीपावली के त्योहार पर बाजार भी अब सजने लगे हैं और लोग घरों को सजाने के लिए फूल माला और बिजली से बनी LED माला खरीदते हैं। वैसे तो LED माला बाजारों में अन्य शहरों से ही बनकर आती है, लेकिन इस बार उत्तराखंड के हल्द्वानी के चकलुआ ग्राम सभा की महिलाएं घर पर LED लाइट तैयार कर रही हैं। महिलाएं अलग अलग प्रकार की LED लाइट तैयार कर रही हैं, जिसमें घरों को सजाने के लिए नीली, पीली, लाल, हरी और तिरंगा लाइट भी शामिल हैं। महिलाओं का कहना है कि इस बार दीपावली में लोग हमारे द्वारा तैयार की गई LED माला खरीद रहे हैं। दीपावली के त्योहार में लोग घरों को सजाने के लिए ज्यादातर लोग घरों में LED लाइट लगाना पसंद करते हैं। इस दिवाली में वोकल फॉर लोकल से जुड़कर महिलाएं भी LED माला लाइट तैयार कर रही हैं। अब हल्द्वानी शहर से नहीं बल्कि अन्य शहरों से भी लोग यहां माल लेने पहुंच रहे हैं। दीपावली के त्योहार में LED माला से घर सजाया जाता है, लेकिन इसके साथ साथ घर में शादी या कोई भी शुभ कार्य होता है तो घरों को सजाने के लिए इन LED लाइटों का उपयोग किया जाता है, जो घर की चमक धमक को बढ़ा देता है। घर भी बहुत सुंदर लगता है। आजकल इस दौर में घरों को सजाने के लिए सबसे ज्यादा LED माला लाइट का उपयोग किया जाता है। अब तक बाहरी देशों में भी LED लाइट माला इंडिया में आती थी, लेकिन अब हल्द्वानी शहर की चकलुआ की महिलाएं घर पर ही खूबसूरत LED माला लाइट तैयार कर रही हैं, जिससे उनकी डिमांड और ज्यादा बढ़ गई है। महिलाओं को LED लाइट माला तैयार करने के साथ साथ रोजगार भी मिल रहा है और वह आत्मनिर्भर भी बन रही हैं। साथ ही मार्केट में भी लोकल LED लाइट माला बिक रही है, जिससे ग्राहक को भी फायदा है, क्योंकि अगर ग्राहक एक बार बाहर से आई LED माला खरीदता है तो वह खराब होने की संभावना ज्यादा रहती है। लेकिन इन लाइटों में लगभग 7 से 8 साल की वारंटी भी दी जा रही है। अगर आप भी इस दिवाली के त्योहार में अपने घरों को खूबसूरत LED माला लाइट से घर सजाना चाहते हैं तो आपको बता दें कि आप हल्द्वानी के चकलुआ में जाकर यह LED माला खरीद सकते हैं या ऑनलाइन LED माला के लिए भी ऑर्डर दे सकते हैं, जिसके लिए आपको एक नंबर पर कॉल करना होगा और वह नंबर है 9837202420। इस LED माला की कीमत 350 से 400 रुपए के बीच में है।
मेरा नाम कोमल मटेलिया है। मैं यहाँ ग्लोबल कंपनी में काम करती हूँ। इधर मालाएँ बनाई जाती हैं, जो मालाएँ अन्य मालाओं से ज़्यादा झालर होती हैं। इसकी लंबाई लगभग अन्य झालरों से ज़्यादा लंबी होती है। बाकी ये भरोसेमंद के लिए 2-3 साल तक टिकाऊ होती है। यहाँ हम सबसे पहले यहाँ एक चक्के में LED की फीलिंग की जाती है, जिससे हम उसमें सिंगल सोल्डिंग से तार चिपकाई जाती है। फिर उसके बाद इसमें कैपिंग करके माला तैयार की जाती है, जिसे हम एक जिसे हम चेक करते हैं, पहले चेक करा जाता है, फिर उसके बाद उसको लपेटा जाता है। लपेटने के बाद हम उसमें कैपिंग करते हैं, फिर उसे स्विच द्वारा चेक करके जलाई जाती है और देखी जाती है कि किस कलर की किस तरीके से जल रही है। हम उसमें सर्किट तैयार करते हैं। सर्किट हम अपने हाथों से पहले तैयार करते हैं, फिर उसके बाद उसको लगाकर चेक करा जाता है। मतलब अपने हाथों से हम पूरा बनाएंगे, फिर उसके बाद उसे लगाएंगे।
ये हमारे ग्राम विद्रामपुर चकलवा पे बनाई जाती है। और जो ये माला है ये मतलब बहुत टिकाऊ है। जो बाहर से माला आती हैं, चाइनीज़ माला आती हैं, वो एक तो ये होता है कि वो बहुत ज़्यादा बिजली भी लेती हैं और ये बिजली भी ज़्यादा नहीं लेती है और टिकाऊ भी बहुत होती है। और जैसे उनकी अपेक्षा इसमें लाइट जो है वो बहुत ज़्यादा है। ये बहुत टिकाऊ मतलब बहुत अच्छी मालाएँ हैं, क्योंकि हम इसे अपने हाथ से रिपेयर करते हैं और हम जैसे अगर कोई चीज़ ख़राब हो जाता है तो हम उसी समय उसको तुरंत रिपेयर करके फिर ये माला फिर रेडी करते हैं।
नैनीताल ज़िले में आप लोग इसको बना रहे हैं, किस तरीके से इसको बाहर भेजते हैं और कितनी माला होता है कि किस प्रकार के ऑर्डर आते हैं जब दिवाली का सीज़न शुरू होता है?
अभी आज मतलब दीपावली के उसमें हमारा बहुत सारे मतलब हमारा अभी ऐसा है कि हमारा और कितने सारे ऑर्डर चले गए हैं। अभी हमारे और ऑर्डर आए हैं जो हमको अलग हमको पहले से ऑर्डर आ जाते हैं कि हाँ तुम ये वाली कलर की हमें माला चाहिए। हमारे यहाँ पे बहुत तरीके की मिलती है, बनती है, तिरंगा बनती है और मतलब बहुत तरीके की बनती है, खिचड़ी मालाएँ, बहुत तरीके की मालाएँ बनाई जाती हैं। और जो मतलब हमें ऑर्डर मिलते हैं हम उसी हिसाब से अपना पूरा वो बनाते हैं।
बड़े बड़े महानगरों में भी आपकी माला जाती है, कितना खुशी ये देती है कि
हमको बहुत अच्छा लगता है जब हम किसी घर में वो लाइट लगी हुई देखते हैं तो हमको बहुत खुशी होती है कि हाँ हमारी लगी हुई है, हमने अपने हाथों से बनाई है। अच्छा लगता है उस वक्त।
तो अब आप इस कदम को कितना महत्वपूर्ण मानते हैं, क्योंकि अब आप देख रहे हैं कि हाँ।
महिलाओं को गांव में ही रोजगार मिल रहा है इससे।
हाँ, ये मतलब हमारे लिए बहुत अच्छा है कि हमें कहीं दूर नहीं जाना पड़ा, हम अपनी घर गृहस्थी भी देख सक रहे हैं और यहाँ पर हमारा वो भी हो जा रहा है, हमारी इनकम भी आ जा रही है, हम अपना घर बार भी चला ले रहे हैं।
तो घरों में भी सजाते हैं आप लोग खुद भी?
हाँ, बहुत अच्छा लगता है ये।
कैसा लगता है जब ये खुद की बनाई हुई माला जो है आपने?
बहुत अच्छा लगता है जब हम देखते हैं कि इतनी अच्छी लग रही है, हमें बहुत अच्छी फीलिंग्स आती हैं, बहुत वो होता है।
ये जो लड़ी है सर, इसको सारे स्थानीय लोग बनाते हैं, जिसमें खासतौर पे युवतियां और महिलाओं को हमने इसमें शामिल किया है। इसमें हमने अभी फिलहाल वेतन पे कर रहे हैं, लेकिन हमारा फ्यूचर का ये है कि हम उनको उनका मालिकाना हक दे दें। ये हमारा भविष्य का मतलब एक प्लान है। और जो लड़ी है ये पूर्ण रूप से इसका जो सर्किटरी है या जो इसकी जो भी मटेरियल है, जो प्लास्टिक मटेरियल है, वायर है, उसको बनाने की प्रक्रिया है, जो उसमें लगभग लगभग 70 से 75% जो मटेरियल है वो स्वदेशी है। और ये लड़ी बहुत ही हार्ड, मतलब एकदम बहुत ही टॉर्चर तरीके से टेस्ट की जाती है, जिससे इसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाती है और ये करीब 7 से 8 साल तक तो नॉन स्टॉप सर्विस देती है। बहुत बड़े बड़े प्रतिष्ठानों ने हमें ऑर्डर दिए हैं, जैसे मैं कुछ नाम लेना चाहूँगा, जैसे इंस्टीट्यूट है, कुछ कुछ हॉस्पिटल है, कुछ सरकारी इंस्टीट्यूट है, वो लोग हमें बहुत ढेर सारा ऑर्डर दिया है। हमारे पास अभी फिलहाल ऑर्डर तो कंप्लीट हो चुका है, लेकिन लड़ी जो है ये बहुत अच्छी है और हम इसको भविष्य में चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा बिके और चाइना की लड़ी का कुछ हद तक मुकाबला कर पाए।
तो विदेशों में भी इसकी बिक्री होती है, वो किस तरीके से आप
विदेशों में इसकी डिमांड है, और लेकिन अभी हम चाहते हैं कि क्योंकि हमारे पास इतना मटेरियल नहीं है कि हम इसे बाहर भेज पाएँ, तो अब विदेशों से भी इसकी डिमांड आई है हमारे पास, लेकिन अभी हम इसको एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि वो कुछ हमारी अपनी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं। तो
मार्केट का कैसे है कि अगर कोई यहाँ लोकल का आदमी आपसे डायरेक्ट खरीदना चाहे, कैसे क्या
कैसे खरीदना,
लोकल के मार्केट में दो तरह के सिस्टम होते हैं, तो कंज्यूमर खुद आके ले जाता है, जैसे किसी को 200 चाहिए, 500 चाहिए, 200 इस तरह से।
संपर्क करे?
कुछ लोग पहले ही ऑर्डर देते हैं, जैसे अप्रैल मई में जो लोग बेचते हैं इसको, तो लगभग वो पहले ही ऑर्डर देते हैं, पहले पैसा भी दे देते हैं, तो हम लोगों का सब सही हो जाता है, सबको इतनी प्रॉब्लम नहीं है।
कहाँ पर आपका ये है और यदि कोई संपर्क करना चाहे कैसे संपर्क करे आपसे?
कैसे संपर्क,
कितनी महिलाएं जुड़ी हैं इस काम से आप?
इस काम से 6 महिलाएं तो रेगुलर वेतन बेस पे हैं, बाकी 4 औरतें जो उसमें दिहाड़ी बेस पे भी हैं, मतलब जिन्हें हम कहते हैं डेली वेजेस पे। टोटल 10 महिलाएं हैं और हमारे गांव की हैं, कोई भी महिला बाहर की नहीं है, सब हमारे बिदरामपुर चकलवा की रहने वाली हैं। और सभी महिलाएं अब इसमें सक्षम हो चुकी हैं, उनमें स्किल डेवलप हो चुका है, अब वो अपने काम को काफ़ी अच्छे तरीके से कर पा रही हैं। शुरुआती दौर पर थोड़ी प्रॉब्लम भी आती है, लेकिन अब ये स्मूथ चल रहा है।
कैसे खरीद सकते हैं, कैसे संपर्क कर सकते हैं?
खरीदने का तरीका या तो आप खुद आके ले लें, या दूसरा हम लोग कुरियर से ही भेज देते हैं।